बहुत ही आसान देखने में और खाने में एकदम स्वादिष्ट। आज हम बनाएंगे खजूर के मोदक बिना मोल्ड के, अपने हाथों से ही बप्पा को बनाकर भोग लगाएंगे। हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप? Gangakitchenrecipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे खजूर के मोदक। उसके लिए डेढ़ सौ ग्राम खजूर लिए मैंने। सबसे पहले हम एक पैन में आधा चम्मच घी गरम कर लेंगे। उसमें ये मैंने नारियल का बुरादा है, ये तीन चम्मच नारियल का बुरादा लिया है मैंने। ये डालकर उसको भून लूँगी, हल्का सा ब्राउन कर लेंगे हम इसको। तो नारियल का बुरादा ब्राउन हो गया, उसमें मैं ये दो चम्मच पिस्ता है ये भी डालकर भून लूँगी। अब ये मैंने सात से आठ काजू है, ये भी भून लेंगे हम इसी के साथ में। बस ये है, हल्का सा भूनने से क्या होता है, ये पिसने में आराम से पिस जाते हैं, वरना ये थोड़े से दरदरे से ज़्यादा रह जाते हैं, क्योंकि उसमें जो एक सीलापन जो रहता है रखे रखे वो रहता है, इसीलिए भून कर लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये गैस को बंद कर लेंगे क्योंकि अच्छे से हमारे सारे ड्राई फ्रूट भुन गए हैं। तो अभी उनको ठंडा कर लेंगे। इधर मैंने सारे सीड निकाल कर ले लिए हैं खजूर के, उनको पीस कर ले लूँगी मिक्सी जार में डाल के। अब गैस के ऊपर हम पैन रखेंगे, एक चम्मच घी डालकर गर्म कर लेंगे और जितने भी हमने खजूर का पेस्ट बनाया है वो उसमें डालकर अच्छे से उसको दबाते हुए मैश कर लेंगे। देखिए अच्छा सा पेस्ट खजूर का बन गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, हाथ लगाने लायक हो जाए, बस इतना ही। अब जो हमारे ड्राई फ्रूट ठंडे हो गए हैं उसमें थोड़े इलायची के दाने डाल लेंगे और उनको पीस कर ले लेंगे। बहुत आसानी से पीस जाते हैं और इसमें कोई हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी नीड या मीठा मिलाने की। हम बिल्कुल शुगर फ्री मोदक बनाएंगे तो फिलिंग हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत आसानी से बन जाती है इसकी गोलियाँ। छोटी-छोटी गोलियाँ बना लेंगे, जैसे कचौड़ी के अंदर डालने के लिए फिलिंग बनाते सेम उसी के जैसे हम इसकी गोलियाँ बना लेंगे। अगर आपकी गोलियाँ बनने में थोड़ी दिक्कत आती है तो आप इसमें घी भी मिला सकते हैं। तो अभी इधर खजूर भी ठंडे हो गए हैं, इन्हें ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे वरना इनके मोदक बनाने मुश्किल हो जाएंगे, हार्ड हो जाएंगे। तो इसे अपने हाथों से ही शेप दे दे के कचौड़ी के जैसे और इसके अंदर फिलिंग रख लेंगे। जैसे कचौड़ी को बंद करते हैं उसी तरह फिलिंग रखकर हम इसे भी बंद कर लेंगे और अपने हाथों से ही इसे शेप दे लेंगे, गोल गोल घुमाते हुए, जैसे मोदक को देते हैं ना उसी तरह की शेप देंगे हम। जिस तरह मोदक सांचे में डालकर बनाते हैं सेम उसी तरह हम इसे शेप देकर बनाएंगे। आप चाहे तो इसे सांचे में भी बना सकते हैं, लेकिन जब भी आप अगर आप सांचे में बना रहे हैं तो सांचे में भी आप ग्रीस मत करिएगा सांचे को, क्योंकि इसमें जो हम इसको गर्म करते हैं तो उस टाइम घी डालते हैं, उसी से चिकनाहट काफ़ी होती है, अच्छे से शेप आ जाती है। तो आप देख सकते हो मैं ईजिली ही शेप बना रही हूँ इसकी, हाथों में ये चिपक भी नहीं रहा है और आसानी से इसकी शेप बन गई है।
आप देख सकते हो कितने अच्छे से शेप बनी है, बिल्कुल जैसे सांचे में बनती है ना, बिल्कुल उसके जैसे ही लग रही है। बस इसको नीचे से फ्लैट कर लेंगे घुमाते हुए हथेलियों पे। तो अभी आप देख सकते हो एकदम अच्छे से शेप बन गई है इसकी, बिल्कुल मार्केट वाला मोदक लग रहा है। अब हम इसमें एक फोक की हेल्प से इसका डिज़ाइन बना लेंगे। एक चाकू की हेल्प भी ले सकते हैं, फोक की भी। अभी ये हल्का सा गर्म है तो ईज़िली इसमें लाइन डल जाएगी। जो भी आप इसमें डिज़ाइन डालना चाहते हैं, मोदक में लाइन डलती है तो मैं इसमें लाइन ही लगा रही हूँ। बहुत अच्छे से ईज़िली लग रही है इसमें। हमें इसे बनाने में कोई मेहनत नहीं लगी और न ही हमने इसमें कोई शुगर डाली है। वाइट शुगर से हम इस टाइम बचें तो ही अच्छा है, क्योंकि वाइट शुगर बहुत नुकसान देती है। तो इसलिए हम इसमें कोई हमने शुगर का इस्तेमाल ही नहीं किया है। बिल्कुल एकदम हेल्दी हमारे मोदक बने हैं। मैंने सारे ईज़िली बना लिए बिना किसी ताम झाम के। इसमें कुछ मैंने एक्स्ट्रा मिठास कुछ नहीं डाली है, क्योंकि खजूर इतने मीठे होते हैं तो हमें एक्स्ट्रा मिठास डालने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। तो अभी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मोदक बनकर तैयार हो गए हैं, देखने में भी अच्छे से लग रहे हैं ये। अब इसको थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं। मैं ये सिल्वर वर्क रखा हुआ है मेरे पास, मैं इस ये यूज कर रही हूँ इसको डेकोरेट करने के लिए। आप चाहे तो पिस्ता की कतरन भी इस पे लगा सकते हैं। अब अच्छे से हमारे मोदक तैयार हो गए हैं बनके। आज हमने बनाए हैं शुगर फ्री मोदक, जो कि बिना किसी ताम झाम के बहुत जल्दी से केवल 10 मिनट में मोदक बनकर आपके तैयार हो जाते हैं। तो बप्पा को भोग लगाइए, स्वागत करिए बप्पा का अपने हाथों से मोदक बनाकर, बिना किसी तामझाम के जल्दी से तैयार होने वाले मोदक केवल 10 मिनट में आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट।